आगे देखिए आपका प्रडक्शन का आदमी है एक आदमी आपका मशीन चॉप का आदमी है एक वेल्डर है यह फिटर है बहुत चोटे जॉब हैं लेकिन इनकी सेलरी अगर आप सुनेंगे तो आप सुनके हरान हो जाएंगे पास साल के साथ साल के बाद पच्चिस से पचास घ्लास विपे सेलरी इन लोगों को मिलती है और वो इसी लिए मिल पाती है तेकि मैं 53 यह का मेला बिजनस में ग्राउंड है तो लगवग लगवग अब यॉंगस्टर्स के बारे में तो मैं कहीं निसकता स्टार्ट अप के बारे में लेकिन जो यहां पर लोग हैं सब को ही जानतों पूरे जादा इंट्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं गाजयबाद आईती आप देख सकते हैं यह जो गाजयबाद का एरिया है यह वन ऑफ द बिगिस्ट इस्टील एरिया माना जाता है मुझे यहां पर इस तरीकी का बोड दिखाई दिया था चोटा सा जो बोड है यह और दिखाई दिया था जहां पर विकिंसी की बारे में पूरी जानकारी दी तो हमने अंदर जाकर के पता किया जो यहां के प्रेसिडेंट हैं जो इस असोशिएशन को चलाते हैं उनके इंटव्यू की बोड़ी जानकारी देने वाली हूँ कि अगर अपना करियर इंजीनरी कौन कौन सी जॉब अपॉर्चरिंटी तो पूरी तरीके से इस् voto करते हैं आज你們 हम और पूरी तरीके हैं और यह सब्सक्राइब कर दो जली से कर दिचे एंड बा एकन को भी दबा दी सबसे पहले सर मैं आपका नाम जाना चाहेंगी और आपके बारे में हम लोगों को बताना चाहेंगी मेरा नाम बर्जिश कुमार प्रवाल है मैं संस्ता जो है All India Metal Forging Association जो ही 1971 से स्टेबिलिज़ड है और और न डोल्डेस्ट एस्ट एंगाजेबाद और हम यहाँ पर इंडस्ट्री को इंडस्ट्री की प्रमोशन के बारे में इंडस्री को टेक्नलोजी अक्रिदेशन के बारे मे इंडिस्टर्ट के बारे के बारे में, इंडिस्टि की लोगों से export potential के बारे में, और skilled manpower प्रवाइड करने के लिए काम करते हैं। मैं इंड rescue के अंडियोर 1909 तर्ची के अंडर होग तर्ची आज एव अन्री और जसी मेरी ईडीकेशन रगाउंड मैं अंडिया का फट्र स्टन इंडियोटी ऑन इंडियोर इंजिर्ण पहंだ पोज चगनाओजी के अंदर बीटेकूम है, मैं अपने इंजिनिंग जो है राची से पास की है और मैं जबी से ही, 1969 से ही इंडिस्ट्री के अंदर काम कर रहा हूं। इंदर्स्ट्रेंट के बार के बारे में कुछ बतायिये सर्जू मगाज média के अंदर, जो 17 जुजञ पिदी शे कि अप., यहां पर 65 हमेज पर मैं एक मदोन गते हैं करि़ें, यहां पर करीब 65,000 MSME unit हैं और 200 के गरीब large scale unit हैं और यहां पर गाज़ेबाद में सबसे बड़ी एक northern India की लोहा मंडी है जो इसी Blanchard Road industrial area के अंदर ही है और यहां पर वो function करती है बहुत बड़ा काम करती है गाज़ेबाद के अंदर basically industrial revolution है वो start हुआ 1947 से जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान का partition हुआ तो पंजाबी फैमिलियों ने गाज़ेबाद के अंदर migration किया तो उन्हीं लोगों को promote करने के लिए सब्सक्राइबाद करने के लिए यहां पर इंडस्ट्रिओं का परसलण चलूओ उबसे पहले गाज़ेबाद के अंदर जो रंडाली की ती जो गाजेवाद के इंडस्टि के जनक माने जाते हैं।UB संबसे पहले फुरूआज जो हम इहां यहां पर शुरुआट है। हो इंजन बनाने के लिए तक दो विए उसके बात हैं, खुंटे ही केसा स्थ, सब्सक्राइब लेखिए री रोलिंग के अंदर बहुत बड़ा काम होता है यहां पर उसके बाद फिर यहां पर पाइब इंडस्ट्री बने आपको यह रान होंगे आप सुनकर के गाजेवाद के अंदर 40,000 टैन अब इस्टील की प्रड़क्शन और टेडिंग पर डे होती है एक बहुत बड साइट पर जायें इसको देखिए कितना बड़ा काम कर रहे हैं यह यह ढ़ी आप देखिए आदा एंची से लेकर यह पर 16 तक के बड़़े पाइप बनते हैं यहां मशून की मशीन टूल डिबीजन में आप बहुत-बहुत बड़ा काम है यहां पर लगबक किते लोग इस पांच लाख लोग यहां काम करते हैं, तर्ट और मैं टारेक्ट इंप्लोइमेंट की बात कर रहा हूंगे हैं, और लार्ज स्केल इंडस्ट्री से ज़्यादा यहां पर जो पोटेंचल है, वो में समी यूनिट के अंदर ज्यादा है, जो कि में समी यूनिट बहुत है किसे आती है? यह पर जो पर्मैनेंट हो उ चया वो टेम्रेरी हो, यह पर दूसरे की जान पेचान से यह आती है, है यह ऐसा कोई यह सिस्टम नहीं है, क्यों कोई प्लेसमेन एजनसी की जोरुरुप्मेंट हो बहुत कम लोग प्लेसमेंट एजनसी के थे तो जॉब्स जॉब्स ही जॉब्स है आप देखिए कि आप हरान हो जाएंगे ट्रेंड और इंडस्ट्री में आत्मी नहीं मैं डेली कम से कहां 20 या 30 पॉल को सुनता हूं कि हमारे को सब यह आदम बच्चे दिलवा दीजें हमारे को यह बच्चे दिलवा दीजें बात यह यहां अपनी बीच में गैप को फिल करने के लिए ही मैं यह अटेम्ब करने जा रहा हूं अपनी इस असेशन के अंदर एक ट्रेंग कोर्स यहां पर हम चालू करना जा रहे हैं जिसका प्रफेशनल ट्रेंग कोर्स के असाब है शॉर्ट टर्म कोर्स होगे और वह बेसिकली हुआ उसके अंदर एंड़ीटी एक संस्ता है ग्रेटन नॉड़ा के अंदर जो हमारा साथ रोड़ करके काईट काईट इंजिनिरिंग कॉलेज है मेरा डोट के ओपर वो और हमारी एसोटेशन और एक एंड़ीटी वो और एक जो हैं एनसाइसी के अलिगड़ के हमारा एमोयू साइ एक साल में अगर यहां हम ट्रेंड करते हैं तो पांच हदार बच्चों को प्लेस्मेंट हंडेड़ परसंट है यहां कि प्रोग्रामर में एक इंजिनिंग सेक्टर की में जॉब की वेकंसिज बता रहा हूं वीटल ओपरेटर से हैं फोर्जिंग ऑपरेटर से हें फोर्जिंग के हैं फ्यूल को अनर्टी कौस्ट को बचाने के लिए बहुत सारे हमें आदमी चाहिए होते हैं जो हमें यह काई यह आपका प्रटक्शन का आदमी है एक आदमी आपका मशीन चौक का आदमी है एक वेल्डर है यह फिटर है बहुत चोटे जॉब हैं लेकिन इनकी सेलरी अगर आप सुनेंगे तो आप सुनके हरान हो जाएंगे पांस साल के साथ साल के बाद पच्छिस से पचास जार लाज पर तक की सेलरी लोगों को मिलती है और वह इसी लिए मिल पाती है क्योंकि वह अपने सब्जेक्ट में अपने काम के अंदर महिर हो जाता है हमें क्वालिफाइट बच्चे नहीं चाहिए हैं मैं यह बिल्कुल आपको इस समय यह नहीं कहना चाहूँगा क्वालिफिकेशन क से भी बच्चे की प्लेश्मेंट में प्राबलम है क्योंकि ही जाते हैं कि वह हमारे कितरे ढले हमारे तरीके से काम सीखे हमारे कितरे ही पड़े देखिए ऐसा है आप यह देखिए जो पच्चा एक महीने की ट्रेइनिंग ले लेता किसी भी किसी भी एक कोर्स अब्जक्ट में आप उसका लेविल ऑफ एनर्ची देखिए आप लेविल ऑफ वर्ग देखिए इस एंटार ले डिफरेंट एन एंजिनियर एंड एंबीए एक्सपोर्ड का कोर आप प्लेस्मेंट तो देखिए उनके प्लेस्मेंट लेविल तो देखिए आप यह तो बताइए कि पच्चा यह है हम पताते हैं उसको कैसे जॉब मिलती है हम अभी यहां पर आप इंडुस्ट्रियल एडिया में लगबख सभी फैक्ट्री से कनेक्टेड हैं तेकि मैं 53 य इस तरीक़ी की जो पर पूछिए आपने में अब इस को चोटी कंपनी में चोटी कम्पनी में जब आदमी काम करता है ध्यान रखिये उसकी रिप्लेस्मेंट नहीं मिलती है स्टर्टिंग में बड़ी और दूसरी बात यह इंदर में चोटी कमपनी में सेलरी में लेकिन जंप बहुत जादा है देखिए आँ हूँ चोटी कमपनीों में सेलरी मिलती है या वेजिस जो मिलती है टेनेंट के साथ-साथ उसको बफ़ादारी के सल्वी में मिल दिया है एक और लास्ट कॉश्चिन में आपसे पूशना चाहूंगी जो आप कोर्सेश अभी इंटरस्ट्रियल एरिया के लिए लेकर के आए हैं हैं इन कॉर्सेश के लिए लेकर क्या आए हैं उन और सकते हैं टेल्एक हूद उसके हैं उसेसी ratatisast well भठती नहीं जितना जादा वह सेलरी को अटेंड करेंगे जितना ज्यादा डहें नरा करने के बाद तो उसकी ऐसली भड़े गते जो लेक्षा है क्यों कि उसका सेलरी स्टाटिय कम होगी लेकिन कि दोर इसन स्टेविल्टी की पहुत ज्यादा होगी बहुत जाला होगी, क्योंकि higher educated बच्चा जो है, इंडस्ट्री के अंदर job को change बहुत चल्दी करता है, वो change करने की विज़से हो सकता है, कि उसकी salary बढ़ जाए, लेकिन उसकी stability नहीं रहेगी, आज सबसे जारा जुरुत, आज की मैं आप सब लोगों को इपताना चाहता हूं how much you can be loyal to them, मैं ये भी साथ-साथ कहूंगा, कि जो जो लोग जिसको employee करते हैं, वो भी अपने employee की तरफ वफादार हों, अगर दोनों वफादार होंगे, तभी देश और समाज, या जो हमारी industry या ट्रेन है, वो आगे पड़ पाएंगे, ये देखे, इतनी जाला requirement है, इतनी बच्चों की, लड़कों की, लड़कों की, इतनी requirement है, मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, fresh के लिए, मैं ये नहीं कहता हूँ, बड़ी कंपनी, fresh को रख लेती हैं, रखने के बाद वो training देती हैं, हम चाहते ही हैं, कि जो बच्चा कम पड़ा लिखा है, घरीब तब के का है, medium class का बच्चा है, हम उसको यहीं training दें, देखिए, अभी मैंने पिछले साल करीब 500 बच्चे जो मैंने recruit किये थे, वो कैसे किये, बच्चों का, मैंने engineering के बच्चों को, और ITI के बच्चों को मैंने बुलाया, उनकी मैंने counseling करी, counseling करने के बाद industry के अंदर भेजा, भेजने के बाद उनको, जिस industry के अंदर employment की requirement थी, उनकी मैंने यहां पर training दी, उनको website से, उनको training देखिए, यह इसकी website है, कमपनी की, देखो, उसके अपने question answer में से पूछो, चार-चार गंटे के बच्चे पर, 4-4-6 गंटे के बच्चे पर, मैंने लगा है इसके बाद, और आज करोना की problem नहीं है, इन परसंट रहेगा, और चाल लगभग फीस बगेरा कितनी रहेगी, यह अलग लग पैकेज है, 7 courses है, 7 courses है, इसके अंदर हमने आपको एक WhatsApp भेजा है, इसके अंदर सारी चीज़ें उसमें फी स्ट्रक्चे लिखी है, हमारी association के member की, जो फी स्ट्रक्चर तो हम इसको लिए, कोई दिकत नहीं, मैं इसको कोशिच करूँगा, जो course coordinator है, उनसे मैं काम करा हूँ, देखिए मैं आपको सामने एक और बात कहना चाहरा हूँ, अभी कल ही की बात में आपको बता रहा हूँ, NTT courses के अटेंड के वे बच्चे, course के वे बच्चों का, एक हज बेगेंदर इंटर्वू है, वहां भी select होंगे, देखिए पूरे दुनिया में जहां पर engineering industries है, refineries है, जहां पर बड़े-बड़े कारोबार है, कारखाने है, वहां पर NTT की requirement है, हमने course certificate को पकड़ाया भी, तो बहुत सारी जानकारी दी sir, और आप में बहुत सारी चीजां लोगों को बताया कि किस तरीके से इंजीनियरिंग में, जो केंडिडेट रहते हैं, वो अपना जो करियर है, वो परस्यू कर सकते हैं, और आपने एक WhatsApp जो सेंड किया है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डा करें, हमारा में उधेश यह है, देखिए बच्चे आएं, बच्चे आएं, पढ़ाएं, हम देखिए मैं 50-75 यह का हूँ हूँ, मुझे पैसा कमाने के लिए काम नहीं करना है, मुझे बच्चों को पढ़ाने के लिए, उनके बोज़गार दिल्वाने के लिए, उसका फाइ सब्सक्राइब काम टाइब काम दाएं, आप जाके देखिए विए निस इसी का जोने की लिएटार का इंस्ट्रिटूट है, उसका परोड की इंवस्मेंट हैं, छोटी-छोटी सीजों पर वो ट्रेनिंग दे रहे हैं बच्चों की, अब हम उनको भुला भुला के, CNC उप्र उसकी काउंसलिंग करके समझने के लिए मेरे लिए क्वालिफिकेशन की कोई वैल्यू नहीं मेरे लिए वैल्यू है क्या बच्चा बनना चाहता है कि मैं बेटन का खिराडी रहा हूं और मैं स्टेट के अंदर खेलता रहा हूं मुझे यह पता है कि जॉब आई-एस पी-स या बहुत बड़े सैंटिस्ट जो बड़े-बड़े लोग हैं उनिया के अंदर वो ही बन पाए हैं जिनको उसके रिक्वार्मेंट है मैं आपको एक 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 हमने प्रेंटन टूर्मेंट कराया इसका डिस्टिक लेविल का एक लगा दादरी साय नंगे पैर खिल रहा थ जो लोग यह वीडियो देख रहे हैं अगर वो इंजीनियरिंग में अपना करियर पर्स्यू करना चाहते हैं उनको नहीं पता कि वो किस लायक है वो लोग आपको कॉंटेक्ट कर सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल कराई है उनसे बिल्कुल और यह तो बहुत बड़ी अपॉश करना चाहरे हैं बागी आगे हमारा जो आगे जो स्कूप हमारा बनेगा नॉन इंजिनिंग के बहुत बहुत है उसके अंदर उनको बच्चों को ट्रें कराएंगे उनको पढ़ाएंगे लिखवाएंगे यह हमारा उदेश है अच्छा सर यह जो आप अशोशीशन है यह यह अपना फिर प्रफित और शॉर्गारा उनको बेखे और आप अच्छा स्वाशीशन है यह जो फीसर रहती है वह बहुत निमिट मे रहती है नहीं हमारे मेंबर्स हैं अधारी इंडेशन का मतलब हैं हमारी जो अबर्शिप के इंदर वन परतिंड बाट नाप अर जो बीद वो इसके अशोचेट नंबर हैं, तो आप उनके लिए लोगों को भी जो है, उनके लिए जो रिक्वार्मेंट होती है, मैनपावर की वो भी फल्फिल करते हैं, साथ ही साथ जो स्किल्ड लेवर होती है, वो भी प्रवाइट करता हैं, मैं उदेश हमारे बहुत तारे हैं, हम आपने काफी सारी इंफॉर्मेशन दी और गाइस अगर आप इंजीनिरिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो सरसे जरूर आप कॉंटेक्ट करिये अगर आप अगर आप किसी जॉब में काम कर रहे हैं सुइच करना चाहते हैं या आप नई जॉब अपॉर्चनिटी देख रहे हैं आपने इट आई का डिप्लोमा किया है या डिग्री ली है या बीटक की है आपको नहीं समझ में आरा कि आपको आगे कैसे पर्शू करना है तो भी आप सरसे असिस् मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में कुछ और important topic के साथ कोई नई जानकारी के साथ तब तक के लिए thank you so much and bye bye